तो दोस्तों वैसे छात्र एवं छात्राएं आप सभी को बता दें कि जो भी 2022 में इंटर का एग्जाम देने वाले, तो आप सभी को बता दें कि बहुत ही बड़ी खुशखबरी निकल के आ रहा है कि inter dummy registration card का जो डेट है वो जारी कर दिया गया है। आपको कब से inter dummy registration card जो है डाउनलोड करना है उसकी प्रक्रिया के साथ साथ हम पूरी जानकारी भी इस वीडियो के अंदर दे दिए हैं। उसके लिए वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक बने रहना होगा, तभी जाकर के पूरी जानकारी अच्छी तरह से मिलने वाली है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले आप सभी को बता दें इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उन्हें यह भी पता चले कि जो inter dummy registration card है वो जारी कर दिए जाएंगे और कब से कब तक जारी किए जाएंगे, ताकि वो भी डाउनलोड करके अपना त्रुटि चेक कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन वीडियो को अब तक लाइक नहीं तो वीडियो को लाइक कर दें। तो फ्रेंड जैसा कि आप सभी को बता दें कि जो भी छात्र छात्राएं इंटर का एग्जाम 2022 में देने वाले, तो आप सभी को बता दें दोस्तों इंटर का जो dummy registration card है वो जल्द ही जारी कर दिए जाएंगे। उसका फाइनल डेट बता दिया गया है। जैसा कि यहाँ पे साफ साफ बता दिया गया है दोस्तों, Bihar board inter dummy registration card 2022 जल्द ही जारी होंगे। bihar board 12वीं परीक्षा 2022 के dummy registration card. तो जैसा कि दोस्तों आप सभी को बता दें कि जो भी छात्र छात्राएं 22 में एग्जाम देने वाले हैं तो सभी का जो inter dummy registration card है वो कब तक जारी होगा आपको सभी को बताने वाले हैं। जैसा कि बता दिया गया दोस्तों, bihar board इंटरमीडिएट वार्षिक परीक्षा 2022 के dummy registration card BSEB Bihar board twelfth dummy registration card 2022 जल्द ही आधिकारिक website senior secondary dot Bihar board online dot पर जारी किए जाएंगे। यानी कि दोस्तों आपका ऑफिशियल जो वेबसाइट है senior secondary dot Bihar board online dot com पर, इस वेबसाइट के जरिए आप अपना जो dummy registration card है वो डाउनलोड कर सकते हैं। जैसा कि दोस्तों बता दें इस बार स्कूल के प्रिंसिपल के अलावा स्टूडेंट भी खुद registration card download कर सकते हैं। यानी कि दोस्तों आपको बता दें कि इस बार जो dummy registration card है वो स्टूडेंट और प्रिंसिपल भी खुद डाउनलोड कर सकते हैं अपने मोबाइल के जरिए। बशर्ते आप सभी को बता दें bihar board ने कहा है कि स्कूलों के प्रिंसिपल अपने यूज़र आईडी एवं पासवर्ड के जरिए सभी स्टूडेंट के dummy registration card download करेंगे और उन्हें स्टूडेंट को सौंपेंगे। जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है कि पिछला बार भी ऐसा ही हुआ था, इंटर का जब एडमिट कार्ड डाउनलोड होने की बारी आई तो यूज़र आईडी और पासवर्ड के जरिए स्टूडेंट अपना जो एडमिट कार्ड है वो डाउनलोड नहीं कर पाए थे, क्योंकि यूज़र आईडी और पासवर्ड सिर्फ प्रिंसिपल को ही पता रहता है, जिसके कारण स्टूडेंट अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं कर पाए थे। लेकिन दोस्तों इस बार बता दें कि जो 2022 में एग्जाम देंगे तो उनका dummy registration card स्टूडेंट खुद ही डाउनलोड कर सकते हैं। और जैसा कि बताया गया दोस्तों, प्रिंसिपल यह सुनिश्चित करेंगे कि dummy registration card में दी गई डिटेल्स चेक कर ली जाए और अगर कोई त्रुटि हो तो छात्र उसमें सुधार कर सकते हैं। यानी कि दोस्तों dummy registration card इसीलिए जारी किया जाता है कि अगर आपका कहीं नाम, पिता का नाम, माता का नाम अगर कहीं भी आपको कहीं त्रुटि नज़र आता है तो उसको आप सुधार करके फिर से री अप्लाई कर सकते हैं। इसीलिए dummy registration card जारी किया जाता है या फिर डमी एडमिट कार्ड दोनों जारी किया जाता है डमी में। जैसा कि दोस्तों बता दें कि bihar board ने कहा है कि स्टूडेंट dummy registration card पर अपना नाम, पिता का नाम, माता का नाम, कोटि, लिंग, विषय, जन्मतिथि, फोटो व हस्ताक्षर आदि अच्छी तरह से चेक कर ले। जैसा कि ऑलरेडी हमने पहले बता रखा है कि आपके अगर dummy registration card में अगर आपको कहीं कोई चीज़ का दिक्कत होता है कि ये चीज़ गलत है तो आप सुधरवा सकते हैं। अगर इसमें कोई करेक्शन करवाना है तो उसकी एक प्रति आपके स्कूल के प्रिंसिपल को भेज दें। प्रिंसिपल आपके dummy registration card में ऑनलाइन करेक्शन कर सकेंगे। जी हाँ दोस्तों, ये जब करेक्शन यानी कि सुधार होगा, करेक्शन मतलब होता है सुधार करना, अगर करेक्शन होगा तो आपके प्रिंसिपल ही कर पाएंगे। बता दें दोस्तों, स्टूडेंट यूँ डाउनलोड कर सकेंगे अपना dummy registration card. तो दोस्तों आप सभी को बता दें कि आप अपना जो dummy registration card कैसे डाउनलोड कीजिएगा उसका वेबसाइट हम बता देते हैं। जैसा कि यहाँ पे साफ साफ बताया गया है कि senior secondary dot bihar board online dot com पर जाएँ, उसके बाद dummy registration card option पर क्लिक करें। उसके बाद दोस्तों नया पेज खुलने पर अपना जन्मतिथि और स्कूल कोड संख्या डालें। सबमिट करने पर आपका dummy registration card आपकी स्क्रीन पर आ जाएगी। तो दोस्तों आप सभी को बता दें कि यहाँ पे dummy registration card कैसे डाउनलोड करना है। बशर्ते आप सभी को बता दें दोस्तों, अगले आपका 10 दिन के अंदर dummy registration card जारी ही हो जाएंगे, तो आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों आप सभी को बता दें कि यहाँ पे सारी जानकारी अच्छे तरह से मिल गई होगी। तो वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिए। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, मिलते हैं इस वीडियो में। Thank you दोस्तों।